Hello everyone, welcome to the channel eoffice vlog. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उन इंस्ट्रक्शंस के बारे में जो Finance Department ने जून महीने में इशू की हैं। जो सबसे पहली इंस्ट्रक्शन इशू हुई है जून महीने में वो है ग्रुप डी की रिकन्सिलेशन से रिलेटेड। Finance Department ने सभी ग्रुप डी की पोस्ट को रिकनसाइल करने के लिए ये इंस्ट्रक्शन इशू की हैं। इसमें जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं हरियाणा गवर्नमेंट में, उनमें जो भी ग्रुप डी की पोस्ट हैं उन सभी की डिटेल दी गई है तथा ह्यूमन रिसोर्स Department ने ये डाटा मांगा है कि पिछले दो साल से कौन सी पोस्ट वैकेंट पड़ी हैं। जो पोस्ट वैकेंट पड़ी हैं उनको ख़त्म कर दिया जाएगा सरकार के द्वारा, और अगर किसी डिपार्टमेंट में पोस्ट वैकेंट पड़ी हैं और फिर भी उनकी ज़रूरत है तो उसके बारे में डिपार्टमेंट्स को इन्फॉर्म करना पड़ेगा ह्यूमन रिसोर्स Department को। यहाँ पर जो Finance Department ने लिखा है कि जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको डिसाइड करना पड़ेगा कि उनके डिपार्टमेंट को एफिशिएंटली रन करने के लिए कितने ग्रुप डी के एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है। जितने भी एक्स्ट्रा पोस्ट हैं उनको ख़त्म कर दिया जाएगा। यहाँ पर इन्होंने डिटेल्स भी दी हैं। एक दो छः दो हज़ार बाईस का लेटर था, उसके पैरा नंबर तीन और चार के हिसाब से रिक्विजिशन भेजनी थी एच के आर एन को। इन पोस्ट का जो अभी एक्सपेंडिचर होना है इन पोस्ट पे उससे रिलेटेड। ये जो दो छः दो हज़ार बाईस का लेटर है वो इसके साथ ही एनक्लोज किया है। इसमें जो point number third and fourth है इसमें लिखा है कि डिपार्टमेंट को एच एस एस सी को दस दिन के अंदर अंदर रिक्विजिशन भेजनी है और ये रिक्विजिशन जो भी एच एस एस सी को भेजी जाएगी उस पर कितना खर्च होगा और क्या रिक्विजिशन भेजी है ये Finance Department के साथ भी शेयर करनी है इन्फॉर्मेशन। उसके बाद Finance Department को इस प्रपोजल को जस्टिफाई करना पड़ेगा। तो ये इंस्ट्रक्शंस आप देख सकते हैं। इसके बाद डिपार्टमेंट वाइज ग्रुप डी की पोस्ट की डिटेल है। अगर किसी को इन पोस्ट्स को भी देखना है कि ग्रुप डी की किस डिपार्टमेंट में कौन-कौन सी पोस्ट हैं तो वो ये देख सकते हैं। इक्यासी पेज की इंस्ट्रक्शन है, ये पूरी लिस्ट इनक्लोज्ड है इसके साथ। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो ई पोस्ट से रिलेटेड है। ई पोस्ट पे कई डिपार्टमेंट के द्वारा डाटा गलत फीड कर दिया गया था और उसको Finance Department ने फ्रीज कर दिया था। जो डाटा डिपार्टमेंट्स के द्वारा एंटर किया गया था उसमें और एच आर एम एस के डाटा में डिफरेंस था, तो अब Finance Department के द्वारा इसको डीफ्रीज कर दिया गया है और सभी एच ओ डीज़ को इंस्ट्रक्शन दी गई है कि ये डाटा करेक्ट करके फिल करें। इसके लिए पंद्रह छः दो हज़ार बाईस तक का टाइम दिया था गवर्नमेंट ने। इसके बाद इसको इंक्रीज़ कर दिया गया था जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है उसमें। जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है उसमें प्रोसेस बताया गया है कि कैसे कैसे स्टेप्स हैं, कैसे कैसे क्या करना है ई पोस्ट सिस्टम में। जो ये मॉड्यूल है गवर्नमेंट ने जो बनाया है इसमें सारे स्टेप्स बताए गए हैं, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो ट्रेजरी में बिल भेजने से रिलेटेड है। इसमें Finance Department ने बताया है कि जो भी हम बिल भेजते हैं ट्रेजरी में उसमें पहले सात दिन सिर्फ salary, wages, pension, G P F etcetera से रिलेटेड बिल एक्सेप्ट किए जाएंगे। बाकी जो कंटिजेंसी से रिलेटेड बिल्स हैं वो आठ से लेकर तीस या इकतीस तारीख तक ट्रेजरीज एक्सेप्ट कर सकती हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो ओ डी एम एस से रिलेटेड है।
ओडीएमएस वाली वीडियो में जो मैंने पहले भी बताया था कि इसको पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर पहले चार डिस्ट्रिक्ट में रन किया गया था, अब गवर्नमेंट ने इसको चार डिस्ट्रिक्ट में और बढ़ा दिया है। इन पहले चार डिस्ट्रिक्ट में पहले से चल रहा था ओडीएमएस, अब करनाल, रेवाड़ी, सिरसा और फतेहाबाद में भी ऑनलाइन कर दिया गया है। तो टोटल एट डिस्ट्रिक्ट हो गए हैं जिसमें ऑनलाइन डायरी मैनेजमेंट सिस्टम के थ्रू जीपीएफ फाइनल पेमेंट के केस और ऑनलाइन पेंशन केस भेजे जाएंगे। इसके बाद जो ई पोस्ट की इंस्ट्रक्शन थी, जो मैंने बताया था कि डेट बढ़ा दी गई है, वो इंस्ट्रक्शन इशू की है गवर्नमेंट ने। अब इसको तीस छः तक कर दिया गया था ई पोस्ट सिस्टम में करेक्ट डाटा एंटर करने के लिए। इसके बाद जो इंस्ट्रक्शन है वो इकोनॉमी मेजर से रिलेटेड है। इसमें Finance Department ने बताया है कि जो उनके द्वारा 15 फरवरी 2016 को इंस्ट्रक्शन इशू की गई थी, वो इंस्ट्रक्शन प्रमोशनल पोस्ट पे अप्लाई नहीं होंगी, सिर्फ जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है उस पर लागू होंगी। ये पंद्रह दो दो हज़ार सोलह की क्या इंस्ट्रक्शन थी वो भी हम देख लेते हैं एक बार। ये इंस्ट्रक्शन पंद्रह दो दो हज़ार सोलह की थी। इसमें Finance Department ने इंस्ट्रक्शन इशू की थी कि कोई भी पोस्ट अगर दो साल से वैकेंट है तो उसको फिल करने के लिए Finance Department की परमिशन लेनी पड़ेगी। आप सेकंड पैरा में देख सकते हैं, the post lying vacant for more than two years whether newly created or old should not be filled up without prior approval of the finance department. तो अब Finance Department ने क्लैरिफिकेशन दी है कि ये इंस्ट्रक्शन प्रमोशनल पोस्ट के लिए लागू नहीं है। अगर रिक्विजिशन डायरेक्ट सेंड की जाती है एचपीएससी या एचएसएससी को, उसके लिए Finance Department की परमिशन लेनी पड़ेगी। अदरवाइज प्रमोशनल पोस्ट के लिए परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, प्रमोशन कोई भी डिपार्टमेंट कर सकता है विदाउट परमिशन। इसके बाद जून महीने की जो लास्ट इंस्ट्रक्शन है वो एसएएस की पोस्ट से रिलेटेड है। इसमें Finance Department ने बताया है कि कई यूनिवर्सिटीज़ में एसएएस कैडर के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको रखा जाता है, उनमें पोस्ट सैंक्शन नहीं है तो भी। तो इसमें Finance Department ने इंस्ट्रक्शन इशू की है कि जिन भी यूनिवर्सिटी में एसएएस की पोस्ट नहीं है तो वो पोस्ट क्रिएट करवाएं और इन पोस्ट पर एसएएस कैडर के ही एम्प्लॉय को रखा जाए ताकि फाइनेंस का जो मैटर है यूनिवर्सिटीज़ में वो एक जैसा रहे और सभी रिकॉर्ड मेंटेन किए जा सकें। तो जो एम्प्लॉयज़ एसएएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए भी अच्छी चीज़ है, ये नई पोस्ट क्रिएट हो जाएंगी एसएएस की। तो ये इंस्ट्रक्शंस थी जो जून महीने में Finance Department Haryana के द्वारा इशू की गई हैं। इसके अलावा अगर कोई इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है जिसके बारे में आपको पता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।